हर हर महादेव। महाशिवरात्रि में प्रत्येक सनातनी हिंदू भगवान शिव के निमित्त व्रत करते हैं, पूजा करते हैं, रात्रि जागरण करते हैं, ब्राह्मणों को बुलाकर रुद्राभिषेक करवाते हैं। भगवान शिव की सहस्रनाम से विविध सामग्रियों, बिल्वपत्रादि, कमल पुष्पादि से सहस्रार्चन करते हैं तथा बहुत से लोग रात्रि में चार प्रहर की पूजा तथा अभिषेक भी करते एवं करवाते हैं। आज की वीडियो में हम यह जानेंगे कि रात्रि में चार प्रहर की पूजा में हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इस संबंध में हमारे शास्त्रों में क्या कहा गया है, कैसे पूजा करें, क्या विधि होनी चाहिए। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, लाइक तथा शेयर करना न भूलें। कमेंट में ओम नमः शिवाय या हर हर महादेव का जयकारा जरूर लगाएं। आइए इस वीडियो का शुभारंभ करते हैं। भगवान शिव की उपासना मनोवांछित फल को देने वाली कही गई है। भुक्ति एवं मुक्ति की कामना के लिए भगवान सांब सदाशिव की आराधना करनी चाहिए। महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव की उपासना के लिए सर्वश्रेष्ठ कहा गया है। इस दिन जो व्रत करते हैं, जागरण करते हैं, उन्हें भगवान शिव की अहर्निश कृपा प्राप्त होती है। महाशिवरात्रि के दिन रात्रि में चार प्रहर की पूजा की जाती है। उस पूजा में क्या-क्या चीज ध्यान में रखना चाहिए, भगवान शिव के किन नामों से किस प्रहर की पूजा करनी चाहिए, आइए जानते हैं। कहा गया है, चतुर्षु यामेषु पूजा चतुष्टये विशेषः, तत्र प्रथमयामे मूल मंत्रान्ते श्री शिवायासनं समर्पयामीति शिवनाम्ना सर्वोपचार समर्पणम। द्वितीययामे शिवरात्रौ द्वितीययाम पूजां करिष्ये इति संकल्प्य श्री शंकरायासनमिति शंकर नाम्ना। ततो महानिश पूजां करिष्ये इति संकल्प्य पूर्ववत पूजा। ततः तृतीययाम पूजां करिष्ये इत्युक्त्वा श्री महेश्वरायासनमित्यादि महेश्वर नाम्ना। एवमेव चतुर्थयामे श्री रुद्र नाम्ना प्रतियामं तैलाभ्यंग पंचामृत उष्णोदक शुद्धोदक गंधोदक अभिषेकाः कार्याः। अर्थात चारों प्रहर की पूजा में विशेषता यह है कि पहले प्रहर की पूजा करते समय हमें भगवान शिव के मूल मंत्र का उच्चारण करते हुए प्रत्येक सामग्री चढ़ानी चाहिए। सबसे पहले संकल्प ग्रहण करें कि मैं भगवान शिव की रात्रि के प्रथम प्रहर में पूजा करूंगा। उसके बाद श्री शिवाय इस नाम मंत्र का उच्चारण करते हुए हर द्रव्य चढ़ाना चाहिए। जैसे श्री शिवाय आसनम समर्पयामि, श्री शिवाय पाद्यम समर्पयामि। इस तरह से शिव के मूल मंत्र का उच्चारण करते हुए प्रथम प्रहर की पूजा करनी चाहिए। दूसरे प्रहर में पुनः संकल्प धारण करें कि मैं द्वितीय प्रहर की पूजा करूंगा। उसके बाद श्री शंकराय आसनम समर्पयामि, पाद्यम समर्पयामि, अर्घ्यम समर्पयामि, आचमनीयम समर्पयामि, ऐसा उच्चारण करते हुए द्वितीय प्रहर की पूजा में सामग्री को अर्पण करना चाहिए। उसके बाद अर्धरात्रि की पूजा करूंगा, ऐसा संकल्प करके पहले की तरह पूजा करनी चाहिए। तदुपरांत तृतीय याम की पूजा करूंगा, इस तरह से संकल्प धारण करना चाहिए। तथा श्री महेश्वराय आसनम समर्पयामि, पाद्यम समर्पयामि, अर्घ्यम आचमनीयम समर्पयामि, इस तरह महेश्वर नाम का उच्चारण करते हुए तृतीय याम की पूजा में भगवान को द्रव्य अर्पण करना चाहिए। चतुर्थ प्रहर की पूजा करूंगा, ऐसा संकल्प करके प्रत्येक द्रव्य को चढ़ाते समय भगवान के इस नाम का उच्चारण करना चाहिए। श्री रुद्राय आसनम समर्पयामि, श्री रुद्राय पाद्यम समर्पयामि। इस तरह नाम का उच्चारण करते हुए चतुर्थ याम की पूजा करनी चाहिए। प्रथम प्रहर में श्री शिवाय, द्वितीय में श्री शंकराय, तृतीय में श्री महेश्वराय तथा चतुर्थ में श्री रुद्राय, इन चार नामों के द्वारा चार प्रहर की पूजा को शास्त्र में बतलाया गया है। प्रत्येक प्रहर की पूजा में भगवान का ध्यान, आसन, पाद्य, अर्घ्य, आचमन, स्नान, तैलाभ्यंग, पंचामृत स्नान, उष्ण जल स्नान, शुद्ध जल स्नान तथा षोडशोपचार पूजा करनी चाहिए। महाशिवरात्रि की चार प्रहर की पूजा में यह विशेष बात हमारे शास्त्रों में कही गई है। आशा है इस सरल और प्रामाणिक विधि से पूजा करके आपको अवश्य लाभ प्राप्त होगा। वीडियो अन्य लोगों को अवश्य शेयर करिएगा। कमेंट में श्री शिवाय नमः लिखना मत भूलिएगा। इसी तरह की प्रामाणिक व्रत पर्व त्योहार, ज्योतिष, वास्तु तथा ग्रह बाधा निवारण संबंधी जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।